हेलो गाइस, आप सभी का हमारे YouTube channel guider Akhilesh classes में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है Pramukh Puraskar क्षेत्र एवं उनके प्रारंभ वर्ष। इसके पहले हमारे द्वारा कई टॉपिक यूट्यूब पर अपलोड किए जा चुके हैं, जिन्हें आप विस्तृत रूप से पढ़ते रहिए। चलिए दोस्तों, यह ऐसा टॉपिक है जिससे कोई भी परीक्षा हो, एक आधा कुछ क्वेश्चन अवश्य ही आता है। चलिए देख लेते हैं। तो पहला दिया गया है नोबेल पुरस्कार। इसकी अगर इसका प्रारंभ देखें तो 1901 ईस्वी में हुआ था। यह किन क्षेत्रों में दिया जाता है? तो यह साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, शांति एवं अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। तो दोस्तों, पांच पहले वाले जो क्षेत्र हैं उनमें 1901 से दिया जाता है, लेकिन अर्थशास्त्र में यह उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जाता है। अगला पुरस्कार है पुलित्जर पुरस्कार। इसका प्रारंभ 1917 में हुआ। यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला पुरस्कार है ऑस्कर पुरस्कार। यह उन्नीस सौ उनतीस से दिया जाता है। किस क्षेत्र में? फिल्म क्षेत्र में दिया जाता है। कलिंग पुरस्कार अगला है, उन्नीस सौ बावन से दिया जाता है। विज्ञान के क्षेत्र में यह दिया जाता है। मान बुकर पुरस्कार यह उन्नीस सौ उनहत्तर से साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ग्रैमी पुरस्कार यह उन्नीस सौ अट्ठावन से संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। आगे देख लेते हैं। दादा साहब फाल्के पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर से फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। यह फिल्म क्षेत्र का सबसे बड़ा सम्मान है। ज्ञानपीठ पुरस्कार यह उन्नीस सौ पैंसठ से साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। सरस्वती सम्मान यह उन्नीस सौ इक्यानवे से साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला है वाचस्पति पुरस्कार। यह उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ। यह संस्कृत साहित्य में योगदान के लिए दिया जाता है। आगे देखते हैं, इसमें प्रमुख वही पुरस्कार हमारे द्वारा लिए गए हैं जो परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं। तो व्यास सम्मान अगर पूछे तो उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रारंभ हुआ या साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से खेलों में जीवन भर की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है।
द्रोणाचार्य पुरस्कार यह उन्नीस सौ पचासी से खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ से खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ बानवे से खेलों में सराहनीय प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। धन्वंतरी पुरस्कार उन्नीस सौ इकहत्तर से चिकित्सा या औषधि के क्षेत्र में दिया जाता है। बोरलाग पुरस्कार उन्नीस सौ तिहत्तर से कृषि की उपज में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। अगला है भटनागर पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन से यह विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। दोस्तों एक नोट लगा है, इसे याद रखना। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। यानी जो पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था उसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो दोस्तों ये छोटा सा टॉपिक था, इम्पॉर्टेंट टॉपिक था। तो ऐसे ही टॉपिक अगर पाना है, आप सभी को देखना है, तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।